तो कौन आया है आपसे मिलने? Anubha the story teller, I am back. और बड़े दिन हो गए थे आप सभी से मिले हुए, बात करे हुए, तो मैंने सोचा कि एक नई कहानी लेकर आप सभी के समक्ष आया जाए। हाँ हाँ, आज की कहानी हिंदी में, बहुत सारी हो गई अंग्रेजी की कहानियां। मैं सुबह से सोच रही थी कौन सी कहानी लेकर आऊं जो बच्चों को भी अच्छी लगे, मम्मी पापा को भी। तो एक कहानी मिली है मुझे जो कि जातक कथाओं में से एक कहानी है। तो चलिए शुरू करते हैं। आशा करती हूँ इस छोटी सी कहानी का बहुत बड़ा सा मतलब आप सभी को समझ भी आएगा और अच्छा भी लगेगा। तो चलिए शुरू करें। तो कब की बात है? बहुत समय पहले की बात है। एक बूढ़ा किसान था। उसे किसी ने तोहफे में, <laughs> नहीं इतना छोटा तोहफा नहीं था, थोड़ा बड़ा था, पर तोहफा छोटा था, एक बछड़ा दिया, अ काफ। हम्म तो वो बछड़े को उसने बहुत प्यार से पाला, उसकी सेवा की, और फिर वो बछड़ा क्या बन गया? बछड़ा बड़े होके क्या बनता है? बैल, बुल। तो बछड़ा बड़े होकर बन गया बैल। जी हाँ, अब किसान तो पहले से ही बूढ़ा था और बूढ़ा हो गया था, और वो सोच रहा था कि मैं गरीब भी हूं, बूढ़ा भी हूं, मजे कब करूंगा, थोड़े पैसे चाहिए। तो बैल ने सोचा कि बूढ़े किसान की मदद की जाए। तो एक दिन बैल अपने मालिक के पास गया और उसने कहा कि आ, मैं आपकी थोड़े पैसे कमाने में मदद कर सकता हूं। तो किसान ने बोला, कैसे? हाँ, वो भी आपकी तरह ही हैरान था। बात कैसे कर रहा था? stories, कुछ भी हो सकता है। <laughs> बैक टू the story. तो उसने पूछा कि ठीक है, बताओ कैसे मदद कर सकते हो? तो उसने बोला, देखिए अब आपने मुझे पाल पोस के इतना बड़ा किया है, तो आप एक काम करिए, आप बाजार में जाइए और शर्त लगाइए कि मेरा बैल एक पूरा का पूरा ठेला सौ चावल की बोरियों से भरा खींच सकता है। आ, सच में? हाँ हाँ, मुझे अपने ऊपर भरोसा है, आप जाइए और शर्त लगाइए और आ, कम से कम सौ सोने के सिक्कों की शर्त लगाइएगा। तो किसान ने सोचा ठीक है चलो भाई। किसान ने लगा ली शर्त और अब आया कौन सा दिन? कंपटीशन का, जिस दिन उसने शर्त लगाई थी। और सब लोग इकट्ठा हो गए कि हाँ देखिए भाई, ऐसा कौन सा बैल है जो एक ठेला जिसमें सौ चावल की बोरियां भरी है खींच सकता है। तो सब लोग इकट्ठा हो गए। बैल बहुत खुश था कि आज तो मैं अपने मालिक को अमीर कर दूंगा। तभी पीछे से बूढ़ा किसान आया और वो बैठा गाड़ी या ठेले पर और उसके हाथ में था एक चाबुक। उसने सोचा भाई सबको पता तो चले कि ये मेरा बैल है। तो बैल तैयार है और पीछे से बूढ़े किसान ने क्या किया, लिया अपना चाबुक और घुमाया, चल मोटे बैल दिखा दे। अरे ढीठ क्यों हो रहा है, हिलना। बैल कोशिश कर रहा है और वो थोड़ा सा हिलता है, फिर से उसके ऊपर क्या पड़ता है, चाबुक। अब बैल बिल्कुल नहीं हिलता और बूढ़ा किसान परेशान हो जाता है, बाप रे, सौ सोने के सिक्के मुझे मिले थे, अब मुझे इन सबको देने पड़ेंगे। तो बूढ़ा किसान शर्त हार जाता है और वो दोनों घर वापस जाते हैं। जी हाँ, तो बूढ़ा किसान बहुत गुस्से में है, तुमने ही तो मुझे कहा था कि तुम शर्त लगाओ जाकर, अब तुम क्यों नहीं हिले? तो बैल एक कोने में बैठकर उदासी से अपने मालिक को देखता है और कहता है, मैं तो बस हिलने ही वाला था, आपको मुझे मारने की या मुझ पर चिल्लाने की क्या जरूरत थी? आपके इतने कटु शब्द सुनकर, इतने गुस्से से भरे शब्द सुनकर मैं हताश हो गया और मेरे अंदर की जितनी भी हिम्मत थी सब चली गई। बूढ़ा किसान अपनी गलती समझ जाता है, पर अब कुछ नहीं कर सकता, सौ सिक्के तो चले गए। तो वो बैल से माफी मांगता है, He asks for forgiveness। और बैल बोलता है, ठीक है, मैं आपकी फिर से मदद करना चाहता हूँ। बाप रे, फिर से? हाँ, आ, आप एक काम करिए, आप उनको बोलिएगा कि मैं इस बार दो गाड़ी खींच सकता हूं, दो सौ बोरे से भरी।
आप इस बार दो सौ सिक्कों की शर्त लगाइएगा। तो बैल बोलता है कि मैं कॉन्फिडेंट हूं, मैं जीत जाऊंगा। तो बैल तो पूरा कॉन्फिडेंस से भरा है और बूढ़ा किसान बेचारा जो बचे खुचे सिक्के हैं वो ले जाता है, लेकिन उसे अपने बैल पर विश्वास है तो वो जाके शर्त लगाता है और आता है फिर से वही दिन, सारे लोग इकट्ठा हो गए हैं, सब लोग खड़े हैं, आज तो बूढ़े किसान के दो सौ सोने के सब और खूब ज्यादा खूब ज्यादा खूब ज्यादा शर्त लगाते हैं। और दो गाड़ियां आती हैं। हम्म कितने से भरी? हाँ, दो सौ चावल के बोरों से भरी हुई। तो अब हमारा बैल तैयार है और बूढ़ा किसान इस बार चाबुक लेके नहीं आया है, वो पीछे से खड़ा है और बोल रहा है चल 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 बैल चल चल चल। अरे मेरे प्यारे से बैल, बैल पूरी हिम्मत करता है लेकिन उससे हिला नहीं जा रहा है। लेकिन फिर भी पीछे से बूढ़ा किसान बोल रहा है अरे मेरे प्यारे, तू तो मेरे बेटे के जैसे है, मुझे पता है कि तू ये कर ही दिखाएगा, चल। और बाकी सारे लोग बहुत चक्के रह जाते हैं जब बैल दो सौ चावल के बोरे से भरी गाड़ियां खींच लेता है और किसान को मिल जाते हैं दो सौ सोने के सिक्के। जी हाँ, और वो दोनों खुशी खुशी घर जाते हैं और उस दिन बैल को खूब सारा खाना भी मिलता है और दोनों मजे से रहते हैं। जी हाँ, ये थी हमारी आज की जातक कथा। तो ये कहानी मैंने क्यों सुनाई, तो मैं आपको अपना कारण बताती हूं और आप मुझे बताइएगा आपको इस कहानी को सुन के कैसा लगा और आपने क्या समझा, क्या सीखा, जो आपकी मर्जी है नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा। मैंने ये कहानी इसलिए सुनाई क्योंकि अम, कई बार हमें ऐसा लगता है कि अम, चिल्लाना ठीक है, मारना पीटना ठीक है, ऐसे ही काम होता है। लेकिन हम जो पॉजिटिव वर्ड्स है, जो शब्द कानों में मधुर लगते हैं, उनका मतलब दिल तक जाता है। और सच में मैंने खुद के जीवन में भी महसूस किया है कि ये शब्द जरूर काम करते हैं। तो क्या आपने भी कभी कोशिश की है, instead of insulting someone, have you complimented? Let me know. तब तक घर पे रहिए, सुरक्षित रहिए, खुश रहिए और कहानियां बांटते रहिए, सुनते रहिए। और मैं फिर से बहुत जल्द ही वापस आऊंगी एक नई कहानी लेकर आप सभी के लिए। बाय।